C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। यह अध्याय दो है। एक चर वाले रैखिक समीकरण। दो दशमलव तीन कुछ अनुप्रयोग। हम एक सरल उदाहरण से आरंभ करते हैं। दो संख्याओं का योग चौहत्तर है। उनमें एक संख्या दूसरी से दस अधिक है। वे संख्याएँ कौन-कौन सी हैं? यह एक पहेली की तरह है। हमें दोनों में कोई भी संख्या पता नहीं और उन्हें ज्ञात करना है। हमें दो शर्तें दी गई हैं। एक, एक संख्या दूसरी से दस अधिक है तथा दो, उनका योग चौहत्तर है। हम कक्षा सात में सीख चुके हैं कि इस तरह की समस्या कैसे आरंभ करते हैं। हम मानते हैं कि छोटी संख्या x है, तब बड़ी संख्या है x से 10 अधिक अर्थात x जमा 10। दूसरी शर्त है कि संख्याओं का योग चौहत्तर है, अतः x जमा कोष्ठक में x जमा 10 बराबर है चौहत्तर या 2x जमा 10 बराबर है चौहत्तर। 10 को दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर 2x बराबर है चौहत्तर घटा 10 या 2x बराबर है चौंसठ। दोनों पक्षों को 2 से भाग करने पर x बराबर है बत्तीस, अर्थात छोटी संख्या है बत्तीस तथा दूसरी बड़ी संख्या है x जमा दस बराबर है बत्तीस जमा दस बराबर है बयालीस, अर्थात अपेक्षित संख्याएँ बत्तीस तथा बयालीस हैं, जो दोनों शर्तें भी पूरी करती हैं। इस विधि की उपयोगिता दिखाने के लिए हम कुछ और उदाहरणों पर विचार करते हैं। उदाहरण पाँच, परिमेय संख्या घटा सात बटा तीन के दुगने में क्या जोड़ा जाए जिससे तीन बटा सात प्राप्त हो। हल, परिमेय संख्या घटा सात बटा तीन का दुगना है दो गुणा कोष्ठक में घटा सात बटा तीन बराबर है घटा चौदह बटा तीन। माना इसमें x जोड़ने पर तीन बटा सात प्राप्त होता है, अतः x जमा कोष्ठक में घटा चौदह बटा तीन बराबर है तीन बटा सात या x घटा चौदह बटा तीन बराबर है तीन बटा सात या x बराबर है तीन बटा सात जमा चौदह बटा तीन। घटा चौदह बटा तीन को दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर बराबर है कोष्ठक में तीन गुणा तीन जमा कोष्ठक में चौदह गुणा सात बटा इक्कीस बराबर है नौ जमा अट्ठानवे बटा इक्कीस बराबर है एक सौ सात बटा इक्कीस। इस प्रकार तीन बटा सात प्राप्त करने के लिए दो गुणा कोष्ठक में घटा सात बटा तीन में एक सौ सात बटा इक्कीस जोड़ा जाना चाहिए। पृष्ठ संख्या उनतीस, उदाहरण छः। एक आयत का परिमाप तेरह सेंटीमीटर है और उसकी चौड़ाई दो तीन बटा चार सेंटीमीटर है। उसकी लंबाई ज्ञात कीजिए। हल, हम मान लेते हैं कि आयत की लंबाई x सेंटीमीटर है। आयत का परिमाप दो गुणा कोष्ठक में लंबाई जमा चौड़ाई बराबर है दो गुणा कोष्ठक आरंभ x जमा दो तीन बटा चार कोष्ठक अंत बराबर है दो गुणा कोष्ठक आरंभ x जमा ग्यारह बटा चार कोष्ठक अंत। परिमाप तेरह सेंटीमीटर दिया गया है, अतः दो कोष्ठक आरंभ x जमा ग्यारह बटा चार कोष्ठक अंत बराबर है तेरह या x जमा ग्यारह बटा चार बराबर है तेरह बटा दो। दोनों पक्षों को दो से भाग करने पर या x बराबर है तेरह बटा दो घटा ग्यारह बटा चार, ग्यारह बटा चार को दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर बराबर है छब्बीस बटा चार घटा ग्यारह बटा चार बराबर है पंद्रह बटा चार बराबर है तीन तीन बटा चार। आयत की लंबाई तीन तीन बटा चार सेंटीमीटर है। उदाहरण सात, साहिल की माँ की वर्तमान आयु साहिल की वर्तमान आयु की तीन गुनी है। पाँच वर्ष बाद उन दोनों की आयु का योग छियासठ वर्ष हो जाएगा। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। हल, माना साहिल की वर्तमान आयु बराबर है x वर्ष। हम साहिल की पाँच वर्ष बाद वाली आयु x वर्ष मानकर भी चल सकते थे। आप इस प्रकार चलकर प्रयत्न कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इसमें तीन स्तंभ हैं, साहिल, माँ, योग। पंक्ति एक, वर्तमान आयु x, तीन एक्स, रिक्त स्थान। पंक्ति दो, पाँच वर्ष बाद आयु x जमा पाँच, तीन एक्स जमा पाँच, चार एक्स जमा दस।
उनकी आयु का योग छियासठ वर्ष दिया है। अतः चार एक्स जमा दस बराबर है छियासठ। इस समीकरण में x साहिल की वर्तमान आयु है। समीकरण हल करने के लिए 10 दाएँ पक्ष में पक्षांतरित करते हैं। चार एक्स बराबर है छियासठ घटा दस या चार एक्स बराबर है छप्पन या x बराबर है छप्पन बटा चार बराबर है चौदह, जो कि हल है। पृष्ठ संख्या तीस। इस प्रकार साहिल की वर्तमान आयु चौदह वर्ष है तथा उसकी माँ की आयु बयालीस वर्ष है। आप जाँच कर सकते हैं कि पाँच वर्ष बाद उन दोनों की आयु का योग छियासठ वर्ष होगा। उदाहरण आठ, बंसी के पास कुछ सिक्के रुपए दो वाले तथा कुछ पाँच रुपए वाले हैं। यदि दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या की तिगुनी है और उनके मूल्यों का कुल योग सतहत्तर रुपए है तो दोनों प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। हल, माना बंसी के पास पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या x है, तब दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या बराबर है तीन एक्स, अतः एक रुपए पाँच वाले x सिक्कों का मूल्य बराबर है पाँच गुणा x बराबर है रुपए पाँच एक्स तथा दो रुपए दो वाले तीन एक्स सिक्कों का मूल्य बराबर है दो गुणा तीन एक्स बराबर है रुपए छह एक्स। अतः कुल मूल्य बराबर है पाँच एक्स जमा छह एक्स बराबर है ग्यारह एक्स रुपए। कुल मूल्य दिया है सतहत्तर, अतः ग्यारह एक्स बराबर है सतहत्तर या x बराबर है सतहत्तर बटा ग्यारह बराबर है सात, दोनों पक्षों को ग्यारह से भाग करने पर। अर्थात रुपए पाँच वाले सिक्कों की संख्या बराबर है x बराबर है सात तथा दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या बराबर है तीन एक्स बराबर है इक्कीस, जो कि हल है। आप जाँच कर सकते हैं कि इन दोनों का मूल्य सतहत्तर रुपए ही होता है। उदाहरण नौ, यदि ग्यारह के तीन लगातार गुणजों का योग तीन सौ तिरसठ है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। हल, यदि ग्यारह का एक गुणज x है, तब अगला गुणज होगा x जमा ग्यारह और उससे अगला गुणज x जमा ग्यारह जमा ग्यारह या x जमा बाईस होगा।
यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है, उस पर यह संख्याएँ लिखी हैं, शून्य, ग्यारह, बाईस, रिक्त स्थान, x, x जमा ग्यारह, x जमा बाईस। दिया है कि ग्यारह के इन तीनों लगातार गुणजों का योग बराबर है तीन सौ तिरसठ। इससे हमें निम्न समीकरण प्राप्त होता है। X जमा कोष्ठक में x जमा ग्यारह जमा कोष्ठक में x जमा बाईस बराबर है तीन सौ तिरसठ या x जमा x जमा ग्यारह जमा x जमा बाईस बराबर है तीन सौ तिरसठ या तीन x जमा तैंतीस बराबर है तीन सौ तिरसठ या तीन x बराबर है तीन सौ तिरसठ घटा तैंतीस या तीन x बराबर है तीन सौ तीस या x बराबर है तीन सौ तीस घटा तीन बराबर है एक सौ दस। अर्थात ये तीन लगातार गुणज हैं, 110, 121 तथा 132। हम यहाँ देखते हैं कि समस्या को विभिन्न प्रकार से कैसे हल किया जा सकता है। वैकल्पिक हल 11 के तीनों लगातार गुणजों में हम मध्य वाला x मानते हैं, इसके पहले वाला गुणज होगा x घटा ग्यारह और इसके बाद वाला गुणज होगा x जमा ग्यारह। अतः समीकरण होगा कोष्ठक में x घटा ग्यारह जमा x जमा कोष्ठक में x जमा ग्यारह बराबर है तीन सौ तिरसठ या तीन x बराबर है तीन सौ तिरसठ। दोनों पक्षों को तीन से भाग करने पर x बराबर है तीन सौ तिरसठ बटा तीन बराबर है एक सौ इक्कीस। इस प्रकार x बराबर है एक सौ इक्कीस, x घटा ग्यारह बराबर है एक सौ दस, x जमा ग्यारह बराबर है एक सौ बत्तीस। अतः ग्यारह के तीन लगातार गुणज हैं एक सौ दस, एक सौ इक्कीस व एक सौ बत्तीस। पृष्ठ संख्या इकतीस। उदाहरण दस, दो पूर्ण संख्याओं का अंतर छियासठ है। यदि उनमें दो अनुपात पाँच का अनुपात है तो वे संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हल, क्योंकि दोनों संख्याएँ दो और पाँच के अनुपात में हैं, अतः हम एक संख्या 2x और दूसरी 5x मान सकते हैं। ध्यान दीजिए कि 2x अनुपात 5x में 2 अनुपात 5 का अनुपात है। इनमें अंतर है 5x घटा 2x जो छियासठ के बराबर दिया है, अतः 5x घटा 2x बराबर है छियासठ या 3x बराबर है छियासठ या x बराबर है 22।
क्योंकि संख्याएँ 2x तथा 5x हैं, अतः संख्याएँ हुई दो गुणा बाईस तथा पाँच गुणा बाईस अर्थात चौवालीस तथा 110 और इनका अंतर 110 घटा चवालीस बराबर छियासठ ही है, जो वांछित है। उदाहरण 11 देवेशी के पास पचास रुपए, बीस रुपए तथा दस रुपए वाले कुल मिलाकर 25 नोट हैं, जिनका मूल्य 590 रुपए बनता है। यदि पचास रुपए तथा बीस रुपए वाले नोटों की संख्या में अनुपात तीन अनुपात पाँच है तो प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या ज्ञात कीजिए। हल, मानते हैं कि पचास रुपए तथा बीस रुपए वाले नोटों की संख्या क्रमशः तीन एक्स तथा पाँच एक्स है, लेकिन कुल नोटों की संख्या पच्चीस है, अतः दस रुपए वाले नोटों की संख्या पच्चीस घटा कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच एक्स बराबर है पच्चीस घटा आठ एक्स। इन नोटों से उसके पास धन हुआ। पचास रुपए वाले नोटों से तीन एक्स गुणा पचास बराबर है डेढ़ सौ एक्स रुपए। बीस रुपए वाले नोटों में पाँच एक्स गुणा बीस बराबर है रुपए सौ एक्स। दस रुपए वाले नोटों में कोष्ठक में पच्चीस घटा आठ एक्स गुणा दस बराबर है रुपए कोष्ठक में ढाई सौ घटा अस्सी एक्स और कुल धन हुआ डेढ़ सौ एक्स जमा सौ एक्स जमा कोष्ठक में ढाई सौ घटा अस्सी एक्स बराबर है रुपए कोष्ठक में एक सौ सत्तर एक्स जमा ढाई सौ। यह धन पाँच सौ नब्बे रुपए के बराबर दिया है। अतः एक सौ सत्तर एक्स जमा ढाई सौ बराबर है पाँच सौ नब्बे या एक सौ सत्तर एक्स बराबर है पाँच सौ नब्बे घटा ढाई सौ बराबर है तीन सौ चालीस या x बराबर है तीन सौ चालीस बटा एक सौ सत्तर बराबर है दो। अर्थात देवेशी के पास पचास रुपए वाले नोट बराबर है तीन एक्स बराबर है तीन गुणा दो बराबर है छह नोट। बीस रुपए वाले नोट बराबर है पाँच एक्स बराबर है पाँच गुणा दो बराबर है दस नोट तथा दस रुपए वाले नोट बराबर है पच्चीस घटा आठ एक्स बराबर है पच्चीस घटा कोष्ठक में आठ गुणा दो बराबर है पच्चीस घटा सोलह बराबर है नौ।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.